बहुत दिन इंतजार के बाद फाइनली सैमसंग ने इंडिया पर लॉन्च कर दिया है उसका एफ सीरीज का brand new smartphone Samsung Galaxy F13। ये जो स्मार्टफोन आता है four G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ eleven thousand nine hundred ninety nine rupees में। ये जो स्मार्टफोन है प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा सा स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है। जैसे कि ये जो स्मार्टफोन आता है बहुत बड़ा सा Display के साथ full H D plus resolution रहने वाला है। उसी के साथ ये जो स्मार्टफोन आता है सिक्स थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ और यहाँ पर रहने वाला है fifty megapixel triple camera setup. Price के हिसाब से देखा जाए जो स्मार्टफोन है जो स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है लगभग सेम स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है टेक्नो की तरफ से brand new smartphone Tecno Pova 3। इसलिए बहुत सारा दोस्त कंफ्यूज है ये दोनों स्मार्टफोन लेकर, क्या अभी मुझे सैमसंग के साथ जाना चाहिए या टेक्नो के साथ जाना चाहिए। ये दोनों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है और कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेस करना चाहिए, इस सब कुछ जानने के लिए वीडियो आप एंड तक जरूर देखते रहिए। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हो, मैं हूं संजॉय, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। शुरुआत करते हैं दोनों स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन से। डिजाइन की तरफ देखा जाए यहाँ पर देखने में खूबसूरत जो स्मार्टफोन रहने वाला है Tecno pova 3। ऐसे भी जो स्मार्टफोन आता है पॉलीकार्बोनेट फ्रेम के साथ पॉलीकार्बोनेट बैक रहने वाला है। पीछे की तरफ एज लाइटिंग का फीचर्स रहने वाला है। उसी के साथ पीछे की तरफ रहने वाला है triple camera setup, LED flash और टेक्नो का ब्रांडिंग। ये जो स्मार्टफोन आता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ। फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए जो स्मार्टफोन आता है सेंटर पंच होल Display के साथ, Display का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर Samsung Galaxy F13 ये जो स्मार्टफोन आता है पॉलीकार्बोनेट फ्रेम के साथ पॉलीकार्बोनेट बैक रहने वाला है। पीछे की तरफ देखा जाए काफी खूबसूरत और क्लीन डिजाइन के साथ स्मार्टफोन आता है। पीछे की तरफ रहने वाला triple camera setup, LED flash, उसी के साथ सैमसंग का branding. Side mount fingerprint sensor के साथ आता है। फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए जो स्मार्टफोन आता है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ, Display का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। इसके बाद बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की Display के बारे में। Display की तरफ देखा जाए यहाँ पर विनर जो रहने वाला है वो है Tecno pova 3, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन आता है बहुत बड़ा सा Display के साथ। ये जो स्मार्टफोन आता है 6.9 inch full H D plus I P S L C D panel के साथ आता है। उसी के साथ यहाँ पर रहने वाला है 90 हर्ट्ज का refresh rate, centre punch hole display के साथ आता है। यहाँ पर आप फुल व्यू Display का मजा ले सकते हो। और यहाँ पर Samsung Galaxy F13 ये जो स्मार्टफोन आता है 6.6 inch full H D plus L C D panel के साथ। उसी के साथ यहाँ पर रहने वाला है नॉर्मल सा 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और यहाँ पर रहने वाला है वाटर ड्रॉप नॉच। यहाँ पर आप फुल व्यू Display का मजा नहीं ले सकते हो। इसके बाद बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, क्योंकि चिपसेट के बारे में। यहाँ पर चिपसेट की तरफ देखा जाए विनर जो रहने वाला है Tecno pova 3, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन आता है मीडियाटेक की तरफ से जी एटी एट चिपसेट के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। उसी के साथ इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है टू गीगाहर्ट्ज़ में और ये जो चिपसेट बना हुआ है ट्वेल्व नैनोमीटर पर। स्मार्टफोन के अंदर आप BGMI game, free fire को बहुत ही आसानी से खेल पाओगे। पहले से यहाँ पर मिल रहा है नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और पावरफुल चिपसेट, क्योंकि गेमिंग का मजा स्मार्टफोन के अंदर आप भरपूर ले पाओगे। और वो Samsung Galaxy F13 है जो स्मार्टफोन आता है सैमसंग का खुद का चिपसेट एक्सिनोस 850 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है टू गीगाहर्ट्ज़ में और ये जो चिपसेट बना हुआ है एट नैनोमीटर पर। अगर आप नॉर्मल यूज करना चाहते हो, उसी के साथ थोड़ी बहुत गेम खेलना चाहते हो, तो आपके लिए Samsung Galaxy F13 है जो स्मार्टफोन है अच्छा रहने वाला है।
इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा दोनों स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में। कैमरा की तरफ देखा जाए दोनों स्मार्टफोन का जो प्राइमरी सेंसर रहने वाला है 50 मेगापिक्सल, यहाँ पर पिक्चर क्वालिटी बेटर प्रोवाइड करने वाला है सैमसंग। ऐसे भी स्मार्टफोन के पीछे की तरफ और दो सेंसर रहने वाला है 5 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। और पर Tecno pova 3 जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ टू टू करके दो सेंसर के साथ। यहाँ पर सेल्फी कैमरा की तरफ देखा जाए दोनों स्मार्टफोन आता है 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ। इसके बाद बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। बैटरी की तरफ देखा जाए यहाँ पर विनर जो रहने वाला है Tecno pova 3, क्योंकि जो स्मार्टफोन आता है सेवन थाउजेंड एमएच बैटरी के साथ और इनबॉक्स आता है थर्टी थ्री वाट का एडेप्टर के साथ। और वापस Samsung Galaxy F13 है जो स्मार्टफोन आता है सिक्स थाउजेंड एमएच बैटरी के साथ और ये जो स्मार्टफोन है फिफ्टीन वाट का चार्जर को सपोर्ट करता है। दोनों स्मार्टफोन के अंदर टाइप सी का पोर्ट रहने वाला है और three point five M audio jack रहने वाला है। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा दोनों स्मार्टफोन की स्टोरेज के बारे में। दोनों स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट रहने वाला है four G B sixty four G वाला वेरिएंट। दोनों स्मार्टफोन आता है L P D D R four X RAM के साथ। Samsung Galaxy F13 के अंदर आपको नॉक्स सिक्योरिटी देखने को मिल जाएगा। बहुत ही सस्ते में नॉक्स सिक्योरिटी के साथ स्मार्टफोन आ रहा है। अगर आपको चाहिए कि ऐसा स्मार्टफोन जो सिक्योरिटी के लिए मस्त हो तो आपके लिए Samsung Galaxy F13 जो स्मार्टफोन है मस्त होने वाला है इस प्राइस रेंज में। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा दोनों स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। Samsung Galaxy F13 जो स्मार्टफोन आता है four G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ eleven thousand nine hundred ninety nine rupees में। अगर आपके पास आई सी आई सी आई बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो आप स्मार्टफोन को पहला सेल में परचेस कर पाओगे ten thousand nine hundred ninety nine rupees में। और अगर Tecno pova 3 जो स्मार्टफोन आता है four G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ eleven thousand four hundred ninety nine rupees में। इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ। कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है और कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेस करना चाहिए। वैसे पर मेरे हिसाब से ये दोनों स्मार्टफोन से सबसे अच्छा जो स्मार्टफोन होने वाला है Tecno pova 3, क्योंकि जो स्मार्टफोन है बहुत ही सस्ते में मस्त स्पेसिफिकेशन के साथ आ रहा है। जैसे कि स्मार्टफोन के अंदर आपको Display का साइज बड़ा देखने को मिल जाएगा, उसी के साथ यहाँ पर 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रहने वाला है, सेवन थाउजेंड एमएच का बैटरी रहने वाला है, इनबॉक्स आता है थर्टी थ्री वाट का एडाप्टर के साथ, गेमिंग चिपसेट भी देखने को मिल जाएगा। और सबसे अच्छा लगा स्मार्टफोन के डिजाइन में जो पीछे की तरफ आपको एज लाइटिंग देखने को मिल जाएगा, जो इनकमिंग नोटिफिकेशन और कॉल के लिए यहाँ पर लाइटिंग आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से सबसे अच्छा जो स्मार्टफोन होने वाला है इस प्राइस रेंज में वो है Tecno pova 3। अगर आपको सैमसंग का ब्रांडिंग पसंद आता है, उसी के साथ साथ आप ज़्यादा गेम वगैरह नहीं खेलते हो, तो आपके लिए Samsung Galaxy F13 जो स्मार्टफोन है मस्त रहने वाला है। तो आपके हिसाब से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट हो रहा है और कौन सा स्मार्टफोन आप परचेज करने के लिए सोच रहे हो, आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना।